ध्यान, ज्ञान और सफलता सेल। पूरा विश्व इस साल नौवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मना रहा है, जिसकी शुरुआत भारत ने की थी। हमारे देश में योग और ज्ञान को हमेशा सर्वप्रथम रखा गया है। इस दिवस का सम्मान करते हुए Testbook लेकर आया है ध्यान, ज्ञान और सफलता सेल, जिससे होंगे हर आंगन में सिलेक्शन। इस सेल में आपको मिलेंगे अप टू 90% तक का डिस्काउंट 20 से 22 जून तक। तो अगर आप भी SSC, banking, railway, UGC NET, CSIR NET, defence, AJEE, GATE, state PSC और यूपीएससी से एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो तुरंत जाइए और Testbook SuperCoaching में एनरोल कीजिए और अपनी तैयारी अभी शुरू कीजिए और अपने जीवन में योग के लिए हमेशा समय निकालिए, क्योंकि Testbook आपकी अच्छी सेहत और आपके सिलेक्शन की हमेशा कामना करता है।
गुड इवनिंग एवरीवन, सभी लोगों का स्वागत है आज के सेशन में। सभी लोगों को उम्मीद है कि मेरी आवाज क्लियर आ रही होगी। एक बार कमेंट में कंफर्म कर दीजिए कि मेरी आवाज क्लियर है, यानी कि ऑडियो वीडियो परफेक्ट है, ताकि कोई टेक्निकल दिक्कत ना आए और हम अपने सेशन को आगे बढ़ा पाए। Vijender good evening, Akshay good evening, सभी लोगों का स्वागत है आज के सेशन में। अभी तक हम लोगों ने कुछ चीजें बहुत मजेदार सीखी हैं, येट वो बेसिक बातें जो कि हमें पहले से पता होनी चाहिए, बट हम एक भी वो चीज नहीं छोड़ेंगे जो कि हमें पता होनी चाहिए थी और ना पता होने की वजह से हमें आने वाले सब्जेक्ट्स अपने जो टॉपिक है वो समझ ना आए। तो वहां तक पहुंचने के लिए इन बुनियादी बातों को इकट्ठा करेंगे और फिर चीजों को आगे लेकर हम लोग जा रहे होंगे। हम लोगों ने सबसे पहले जो काम किया वो हम लोग बात कर रहे थे नंबर सिस्टम पर। हम लोगों ने कुछ खास बातें देखी थी। नेचुरल नंबर हमारे पास किस तरीके से होते हैं, set of all whole numbers क्या होता है, इंटीजर्स, then rational number की तीन डेफिनेशन हम लोगों ने पढ़ी। फिर हम लोगों ने पढ़ी इरेशनल नंबर की तीन डेफिनेशन, रियल नंबर्स के पास आए, कॉम्प्लेक्स नंबर्स तक भी हम लोगों ने बात करने की कोशिश की।
पर हम लोग ये जानते हैं कि अभी हम लोग साथ में मिलकर रियल एनालिसिस का टॉपिक पढ़ रहे हैं, तो इसलिए अभी हमें अपने आप को रोकना पड़ेगा सिर्फ रियल नंबर्स तक। आगे चलकर हम लोग जब डिस्कस करेंगे कॉम्प्लेक्स एनालिसिस तो वहां पर हम लोग कॉम्प्लेक्स नंबर्स को भी बहुत तसल्ली से देख रहे होंगे। और एक चीज को बिल्कुल आप मान सकते हो, यदि आपके पास जो रियल की टेक्निक्स हैं वो आपको अच्छे समझ आती हैं तो वो काफी आपको मदद करेंगे आगे चलकर भी कॉम्प्लेक्स को पढ़ने में भी, वहां पर समझने में टॉपिक्स को आपकी काफी मदद कर रही होंगी। चलिए तो आज की बातचीत की शुरुआत करते हैं। मुझे बताएं, क्या कल हम लोग लास्ट टॉपिक जो पढ़ रहे थे, हम लोगों ने एलिमिनेशन मेथड तक की बातें कर ली थी कि इस तरीके से हमारे पास सवालों को सोल्व करने के लिए हम लोग एलिमिनेशन टेक्निक का यूज करते हैं। ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या था कि हम लोग जब भी यूज करें उस टेक्निक को तो वहां पर किस तरह की गलतियां अक्सर हम लोग कर देते हैं, उन गलतियों से बचने का तरीका हम लोगों ने सीखा था कि हम लोग लगाएं कैसे मेथड कि गलती ना हो हमसे कोई। ठीक है, आज की शुरुआत करते हैं और बात करते हैं हमारे पास नंबर सिस्टम से जुड़ी हुई एक और खास चीज। जब आप लोगों ने नंबर सिस्टम के बारे में बात की, हमारे पास शुरुआत में था natural number, set of all natural number, फिर हमारे पास आया set of all whole numbers, फिर हम लोग गए हमारे इंटीजर्स के पास, फिर हम लोग गए हमारे रैशनल नंबर्स के पास, फिर हम लोग गए हमारे रियल नंबर्स के पास, फिर हम लोग गए हमारे कॉम्प्लेक्स नंबर्स के पास। बेसिकली नंबर सिस्टम की ये चेन हमें यहां पर नजर आ रही है। एक बहुत बुनियादी बात आप लोग यहां पर महसूस कर पाएंगे कि हम लोग जो ये डेवलपमेंट कर रहे थे, बार-बार हम लोग नए नंबर सिस्टम के पास जा रहे थे, इसमें हमारा जो मेन मकसद था वो ये था कि हमें पॉलिनोमियल इक्वेशंस के जो सॉल्यूशन थे वो मौजूदा नंबर सिस्टम में नहीं मिले, इसलिए हम लोग बेहतर नंबर सिस्टम के पास जाते रहे। बट कॉम्प्लेक्स नंबर्स के पास एक बहुत खास प्रॉपर्टी निकल कर आई जिसे हम लोग क्या कहते हैं, फंडामेंटल थ्योरम ऑफ एल्जेब्रा। तो कॉम्प्लेक्स जो नंबर्स होते हैं बेसिकली मेरे पास, उनके पास एक खास प्रॉपर्टी होती है जिसे हम लोग आगे चलकर प्रूफ भी करेंगे इवन कॉम्प्लेक्स एनालिसिस में जाकर। बेसिकली वहां पर क्या कहा जाता है कि मेरे पास अगर कोई पॉलिनोमियल इक्वेशन है तो उसके सारे के सारे रूट, अगर मान लो n डिग्री की पॉलिनोमियल है तो एग्जैक्टली n आपके पास जो रूट आएंगे वो कॉम्प्लेक्स नंबर्स में मिल रहे होंगे, यानी कि सारे सॉल्यूशन कॉम्प्लेक्स नंबर्स में बैठे होंगे। इस वजह से हमें इससे आगे नंबर सिस्टम के बढ़ाने की आवश्यकता नहीं पड़ी और यहां पर जाकर हम लोगों ने सब्र कर लिया। बट अब एक चीज सभी लोग यहां पर ध्यान से देखें, जब हम लोग नंबर सिस्टम में आगे बढ़ते चले जा रहे थे, नेचुरल नंबर से होल नंबर के पास में गए, हमें एक नया नंबर मिला जिसे हम लोगों ने शून्य का नाम दिया। होल नंबर से इंटीजर्स पर गए, ढेर सारे हमारे पास नेगेटिव नंबर्स भी निकल कर आए, यानी कि हर स्टेज पर हमें कुछ ना कुछ मिलता चला जा रहा है। और आप लोग जानते हैं कि जब भी हमें कुछ मिलता है, है ना, जब भी हम कुछ पाना चाहते हैं, कुछ प्राप्त करना चाहते हैं, क्या हमेशा उसकी कीमत चुकानी पड़ती है? हाँ या ना?
सप्तनील गुड इवनिंग। क्या एग्री करते हैं सभी लोग कि हमें जब भी कुछ चाहिए, जैसे कि मैं हमेशा एग्जांपल देता हूं कि आपका एग्जाम जैसे छह महीने बाद हमारा नेट का एग्जाम होने वाला है। जब आप नेट का एग्जाम वहां पर दोगे, आपका एक बहुत अच्छा रैंक वहां पर आ रहा होगा, तो अगर आपसे किसी ने पूछा कि क्या ये सब आपको मुफ्त में मिल गया है, तो आप कहोगे अरे क्या बात कर रहे हो मुफ्त की, मैंने छह महीने पहले तैयारी प्रॉपर शुरू की थी, न जाने उससे पहले मैं कब से मैथमेटिक्स पढ़ते आ रहा हूं, जिसने मेरी मदद की कि मैं तैयारी शुरू कर पाऊं। मैंने छह महीने पहले तैयारी शुरू की, इस छह महीने के दौरान हर रोज क्लास को अटेंड करना, हर रोज जो हम लोग क्लास में पढ़ रहे हैं उसको रिवाइज करना, ना जाने कितनी सुबह मैं पांच बजे चार बजे उठकर मैंने पढ़ा है, ना जाने कितने शनिवार संडे जब मैं बाहर घूमने के लिए जा सकता था मैं नहीं गया, ना जाने फैमिली की, अपनी फैमिली में कितने फंक्शंस थे जो मैं अटेंड नहीं कर पाया। उन सब चीजों की कुर्बानी देने के बाद आज ये एग्जाम मेरा क्वालिफाई हुआ है। मैंने पूरा छह महीना पूरी ईमानदारी से तैयारी की तब मुझे मिला है। यानी कीमत किस टर्म्स में चुकाई जा रही है, आपके बहुत कीमती समय के रूप में आप लोग की कीमत चुका रहे हैं। तो हमें बात समझ आती है कि अगर हमें कुछ चीजें मिल रही हैं तो उसकी कुछ ना कुछ कीमत चाहे किसी भी टर्म्स में आप वहां पर चुका रहे हो, आपको चुकानी पड़ती है। तो यहां पर भी क्या हमने कुछ यहां पर कीमत चुकाई? हाँ, हम लोग जह जह नए नंबर सिस्टम के पास गए, कभी-कभी कुछ आसान प्रॉपर्टीज गंवानी पड़ी, कभी-कभी कुछ बहुत शानदार प्रॉपर्टीज गंवानी पड़ी। ध्यान से देखना, जब मैं बात करता हूं, जब मैं बात करता हूं नेचुरल नंबर से होल नंबर्स के पास जाते हुए, नेचुरल नंबर से होल नंबर के पास जाते हुए, क्या यहां पर हम लोगों ने कुछ प्रॉपर्टी को गंवाया? हाँ बिल्कुल गंवाया। प्रॉपर्टी क्या है बेसिकली, अगर मैं आपको कहता हूं कि टू प्लस थ्री, दो नेचुरल नंबर्स को जोड़िए, तो आप कहते हैं कि आंसर क्या आया, फाइव मेरे पास आंसर आता है। जो दो नेचुरल नंबर को जोड़कर नया नेचुरल नंबर आपके पास आया, वो हमेशा उन दोनों नेचुरल नंबर से बड़ा आ रहा होगा, स्ट्रिक्टली ग्रेटर। टू प्लस थ्री फाइव आया, फाइव टू से भी बड़ा आता है, फाइव थ्री से भी बड़ा आता है। बट क्या बात ये होल नंबर्स में सच होती है? होल नंबर्स में बात सच नहीं होती। थ्री प्लस जीरो करें तो थ्री आ गया, जो कि मेरे पास उन दोनों नंबर से स्ट्रिक्टली ग्रेटर देन नहीं आता है। यानी कि मैं बात कह सकता हूं ना कि अगर मेरे पास, अगर मेरे पास दो नेचुरल नंबर हैं m और n, m और n, तो ये दोनों हमेशा m और n से बड़े आ रहे होंगे, जहां पर mn क्या है, नेचुरल नंबर है। या फिर मैं ये बात भी कह सकता हूं यहां से कि m by m plus n और n by m plus n, यदि m n natural number है तो ये हमेशा लेस देन वन आएगा। शानदार चीज, आगे चलकर थोड़ा सा इसका यूज भी कर रहे होंगे। तो हम लोगों ने बेसिकली इस प्रॉपर्टी को यहां पर खो दिया जब मैं नेचुरल नंबर से हमारे होल नंबर के पास जा रहा हूं। अब थोड़ा सा बात करते हैं, होल नंबर से जब हम लोग इंटीजर्स के पास गए तो क्या हमने तब भी किसी प्रॉपर्टी को खोया? अभी देखते हैं। जब हम लोग गए होल नंबर से इंटीजर्स के पास, इसमें आप लोग ही मुझे बताएं ऐसी कौन सी प्रॉपर्टी है जो आपको लगता है कि होल नंबर से इंटीजर्स के पास जाते हुए हमने गंवा दी। बताना शुरू करें सभी लोग, बताएं ऐसी वो कौन सी प्रॉपर्टी है। देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है, देखते हैं सबसे पहले किसका कमेंट आएगा। ऐसी वो कौन सी प्रॉपर्टी है जो कि हम लोगों ने खो दी जब हम लोग गए होल नंबर से इंटीजर्स के पास। कुछ लोगों को नजर आ रहा है क्या? चलिए मैं थोड़ी मदद करता हूं। हमारे पास अगर मैं होल नंबर्स के बारे में बात करूं, आपसे पूछा जाए कि होल नंबर्स शुरुआत कहां से होती है, सबसे पहला होल नंबर आप किसे कहेंगे? आप कहोगे कि जीरो से शुरुआत होती है, zero one two three four five three अपने पास फाइव सिक्स सेवन एट ऐसे अपने पास होल नंबर्स होते हैं। बट अगर मैं आपसे कहता हूं इंटीजर्स के बारे में, ना तो ये लेफ्ट हैंड साइड में हमारे हाथों में आते हैं ना राइट हैंड साइड में। हमारे पास जब होल नंबर्स की स्टार्टिंग पोजीशन पूछी गई तो आपको जवाब पता है, बट इंटीजर्स दोनों साइड ही हमारे हाथ से बाहर निकल जाते हैं। यानी कि जो स्टार्टिंग पोजीशन बताने की ये प्रॉपर्टी है कि पहला अपने पास होल नंबर हम जीरो को कह देते हैं, इंटीजर्स में ऐसी चीज हमारे पास नहीं होती है। यानी कि होल नंबर से इंटीजर्स के पास जाते हुए एक ये छोटी सी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी हम लोगों ने खो दी। अब थोड़ा सा इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। इंटीजर से रैशनल्स के पास जाते हुए एक बहुत शानदार प्रॉपर्टी हम लोग खोते हैं। ध्यान से सुनना, बहुत काम आने वाली प्रॉपर्टी, आगे जब हम लोग पॉइंट सेट टोपोलॉजी पढ़ रहे होंगे वहां पर बहुत काम आएगी ये बात। क्या कि जब मैं जाता हूं इंटीजर्स से इंटीजर्स से रैशनल नंबर्स के पास, इंटीजर्स से रैशनल नंबर के पास जाते हुए हमने जिस प्रॉपर्टी को खो दिया वो प्रॉपर्टी ये है कि यदि मैं आपसे पूछता हूं कि मान लो फोर, फोर से जस्ट नेक्स्ट इंटीजर मेरे पास कौन सा होता है, फोर से जस्ट नेक्स्ट इंटीजर, आप कहोगे कि फोर के बाद फाइव आता है।
फोर से जस्ट पहले कौन सा इंटीजर आता है? थ्री आता है। बट अगर मैं आपसे कहूं कि फोर के जस्ट नेक्स्ट मेरे पास कौन सा रैशनल नंबर आता है, कुछ बच्चे कहेंगे कि 4.01 आता है, फिर मैं कह दूंगा कि 4.001 उससे छोटा हो गया। तो कुछ बच्चे कहेंगे चलिए 4.001 ले लीजिए, मैं एक जीरो और ऐड करता चला जाऊंगा और उनसे छोटा नंबर बताता चला जाऊंगा। यहां पर हम लोग कोशिश करते हैं देखने की क्या फोर से जस्ट नेक्स्ट उससे नेक्स्ट रैशनल नंबर एग्जिस्ट करते हैं, बट जस्ट नेक्स्ट जो उससे आगे बैठा हो। मान लीजिए ये मेरे पास रहा फोर, मैंने एज्यूम कर लिया कि फोर से जस्ट नेक्स्ट जो आगे बैठा हुआ रैशनल नंबर है वो है एल। फोर भी एक रैशनल नंबर है, एल भी एक रैशनल नंबर है। अब यदि मैं यहां पर फोर प्लस एल के बारे में बात करूं वो भी एक रैशनल नंबर आएगा। यदि मैं दो रैशनल नंबर्स को ऐड करता हूं तो नया नंबर भी क्या आता है, रैशनल नंबर। प्रूफ करना भी आसान है। एक rational number p by q की फॉर्म का, दूसरा ही मान लीजिए आप लोग m by n की फॉर्म का, दोनों को ऐड करोगे न्यूमरेटर में भी मेरे पास इंटीजर बनेगा, डिनोमिनेटर में भी नॉन जीरो इंटीजर बनेगा। यानी दो रैशनल नंबर्स को जोड़कर हमेशा नया नंबर क्या मिलता है, एक रैशनल नंबर ही मिल रहा होता है। अब यहां पर जो ये फोर प्लस एल है ये एक रैशनल नंबर है, यदि मैं डिवाइड बाय टू कर देता हूं तो क्या ये फोर और एल के बीच में बैठा हुआ एक नया रैशनल नंबर मिल गया? बिल्कुल मिल गया। जबकि हमने तो क्या कहा था, हमने एज्यूम किया था स्टार्टिंग में कि एल अपने पास फोर से जस्ट नेक्स्ट बैठा हुआ रैशनल नंबर है, इन दोनों के बीच में कोई रैशनल नंबर आ नहीं सकता। यानी जो हमने एज्यूम किया था वो बात गलत थी, कॉन्ट्राडिक्शन आ जाने की वजह से, which means कि ऐसा कोई नंबर जो जस्ट नेक्स्ट हो वो एग्जिस्ट नहीं करता है, हमें बात नजर आती है। ठीक है, सो जस्ट नेक्स्ट और जस्ट पहले अपने पास क्या आने वाला है, ये प्रॉपर्टी हम लोगों ने खो दी, जो कि इंटीजर्स में हम लोग बहुत अच्छे से कर पा रहे थे। फिर हम लोग बात करते हैं जब हम लोग रैशनल नंबर से थोड़ा परेशान हो गए और हम लोगों ने बनाए इरेशनल नंबर्स। यहां पर इरेशनल नंबर्स के पास क्या कोई ऐसी कमी है? कमी है हमारे पास। क्या? ध्यान से देखो, हमने अभी बात की, अगर मैं किन्हीं भी दो रैशनल नंबर्स को जोड़ता हूं तो हमेशा मेरे पास एक नया नंबर जो निकल कर आता है वो रैशनल नंबर ही आता है। पर अगर मैं दो इरेशनल नंबर्स को जोड़ूं तो क्या मैं ऐसी कोई बात कह सकता हूं? तब मैं ऐसी कोई बात नहीं कह सकता। कारण क्या है, ध्यान से देखना। अगर मैं एक इरेशनल नंबर उठाता हूं, मान लो रूट टू, इरेशनल नंबर है, बिल्कुल है। अगर मैं इसे ऐड करता हूं इसमें माइनस रूट टू, ये भी एक रैशनल नंबर है, बिल्कुल है।
दो इरेशनल नंबर्स को जोड़कर आंसर क्या आ जा रहा है, शून्य, जीरो, जो कि एक रैशनल नंबर है। यानी कि ये अपने पास कतई जरूरी नहीं कि दो अगर मैं इरेशनल नंबर्स को जोड़ूं और मेरे पास जो आंसर आए वो इरेशनल ही आए, हो सकता है कि रैशनल नंबर आ जाए। यानी कि जो अरिथमेटिक अपने पास ऑपरेशंस की प्रॉपर्टी है, हमने इसे खो दिया जब हम लोग रैशनल नंबर से इरेशनल नंबर्स के पास गए और हमने इन दोनों को जोड़कर एक नया number system, real number system बनाया। अब यहाँ पर एक प्रॉपर्टी और होती है जो कि रैशनल नंबर के पास में है, बट इरेशनल नंबर या फिर मैं कहूं कि रियल नंबर्स उनके पास में नहीं है। प्रॉपर्टी क्या है, ध्यान से सुनना। हमारे पास जो set of all rational number है ये मेरे पास आता है एक काउंटेबल सेट, काउंटेबल सेट। जो set of all irrational numbers है ये मेरे पास आता है अनकाउंटेबल सेट, अनकाउंटेबल सेट। और ये set of all irrational number uncountable है, साथ ही साथ set of all real number भी अनकाउंटेबल होता है। अब कुछ लोगों के मन में होगा कि काउंटेबल अनकाउंटेबल हम लोग किस तरीके से बताएं, कुछ कुछ जानकारी इसके बारे में होगी। जिन लोगों को नहीं पता है परेशान मत हो, ये जो दो बातें लिखी हुई हैं आने वाले लेक्चर्स में हम इन्हें विद प्रूफ देख रहे होंगे कि क्यू काउंटेबल क्यों है और क्यू कॉम्प्लीमेंट अनकाउंटेबल क्यों बनता है मेरे पास। ये सारी बातें हम लोग तसल्ली से देख रहे होंगे, बट ये प्रॉपर्टी पता होनी चाहिए कि हमारे पास क्या प्रॉपर्टी आई। क्यू काउंटेबल था यानी उसके एलिमेंट्स को हम लोग गिन पा रहे थे, उसके एलिमेंट्स को बेसिकली लेबल कर पा रहे थे। बट जैसे क्यू कॉम्प्लीमेंट आया, इरेशनल नंबर, अनकाउंटेबल हो गया सेट हमारे पास, यानी जो एक एबिलिटी थी काउंट करने की वो हम लोग खो दिए जैसे हम लोग आगे बढ़े। अब जो लास्ट हम लोगों ने छलांग लगाई set of all real number से कॉम्प्लेक्स नंबर के पास जाते हुए, क्या किसी को पता है कि यहां पर हम लोगों ने किस प्रॉपर्टी को खो दिया? जब हम लोग गए हमारे set of all real number से हमारे set of all complex number पर, क्या कोई ऐसी प्रॉपर्टी थी जो कि हम लोग यहां पर खो बैठे? जब हम लोग रियल से कॉम्प्लेक्स पर गए, नंबर्स तो बहुत सारे हमें मिल गए। पहले हमारे पास सिर्फ रियल नंबर्स थे, बट अब क्या है, A plus B iota type के नंबर, यानी कि मेरे पास नए नंबर बहुत सारे आते हुए नजर आ रहे हैं। बट क्या कुछ ऐसी प्रॉपर्टी है जो कि खो बैठे हैं हम लोग? बिल्कुल, हम लोग यहाँ पर एक प्रॉपर्टी खो बैठे हैं। ध्यान से सुनना, अगर मैं आपसे पूछता हूं टू थ्री से छोटा है या बड़ा है, आप लोग कहोगे ये तो आसान सी बात है, टू थ्री से छोटा आता है। आपसे मैं पूछता हूं फोर वन से छोटा है या बड़ा है, आप कहोगे फोर वन से बड़ा है। अगर मैं आपसे पूछता हूं वन वन से छोटा है, बड़ा है या बराबर है? आप कहोगे कि वन तो वन के बराबर है। इन जनरल अगर मैं कहूं आपसे कि दुनिया के कोई भी दो अगर आप रियल नंबर उठाते हो तो उन दो रियल नंबर में हमारे पास इन तीनों में से एक रिलेशन होल्ड कर रहा होगा, या तो ए बी से छोटा होगा, या ए बी के बराबर होगा, या ए बी से बड़ा होगा। इसे हम लोग क्या कहते हैं, कोई बताएगा? बहुत अच्छे अक्षय, बड़ा या छोटा नहीं कह सकते कॉम्प्लेक्स में हम लोग, बिल्कुल हम लोग उसी दिशा में जा रहे हैं। बहुत बढ़िया विजेंद्र। हम लोग इस लो को किसी नाम से जानते हैं क्या कि हमारे पास रियल नंबर्स में लॉ ऑफ ट्राइकोटोमी होल्ड करता है, जिसे कि हम लोग क्या कह रहे हैं कि हमारे पास हमारे पास अगर कोई भी दो रियल नंबर हैं तो ये इन तीनों में से किसी एक बात को सेटिस्फाई कर रहे होंगे, या तो ए बी से बड़ा है, या ए बी से छोटा है, या ए बी के बराबर है। बट अगर आपसे किसी ने पूछा कि मान लो वन प्लस टू आयोटा और साथ में मान लो थ्री प्लस टू आयोटा, इन दोनों में से हमारे पास कौन सा नंबर बड़ा है, कौन सा नंबर छोटा है, इसे कैसे हम लोग बात करेंगे? ध्यान से देखना, हमारे पास अगर मैं कॉम्प्लेक्स नंबर्स के बारे में बात करूं तो बेसिकली हम कॉम्प्लेक्स नंबर्स के लिए ये कॉम्प्लेक्स प्लेन बना लेते हैं, जिसकी ये एक्सिस बन जाती है रियल एक्सिस, ये बन जाती है इमेजिनरी एक्सिस। वन कोमा टू मेरे पास मान लो ये वन रहा, ये टू रहा, तो ये आ गया वन कोमा टू एक पॉइंट। मान लो हम यहां पर बात कर लेते हैं, इसे रख लेते हैं टू प्लस थ्री आयोटा, ये मेरे पास रहा टू, ये मेरे पास रहा थ्री, मान लो टू प्लस थ्री आयोटा। अब ये बेसिकली दो पॉइंट्स हैं हमारे पास इस प्लेन में। अब पॉइंट एक दूसरे से छोटा बड़ा, ये हम कोई नेचुरल तरीके से यहां पर बात नहीं कर सकते, यानी कि जो ये कंपैरिजन की प्रॉपर्टी है कि दो नंबर्स के बीच में कंपैरिजन किया जा सके, हम लोग वो प्रॉपर्टी को खो बैठ रहे हैं जब हम लोग रियल नंबर से कॉम्प्लेक्स नंबर्स के पास जा रहे हैं। सभी को बात क्लियर हो गई कि हमारे पास जब हम लोग नेचुरल नंबर से होल नंबर के पास गए तब क्या खोया, होल से इंटीजर्स में क्या खोया, इंटीजर से रेशनल में क्या खोया, रेशनल से हम लोग रियल में गए तो हम लोगों ने क्या खोया, और रियल से कॉम्प्लेक्स में आते हुए हम लोगों ने जो एक कंपैरिजन की प्रॉपर्टी है कि हम लोग यहाँ पर कोई बात कर ही नहीं सकते नेचुरल तरीके से। हालांकि हम लोग आगे चलकर बात करेंगे डिक्शनरी ऑर्डर के बारे में कि are to में बेसिकली कैसे डिफाइन किया जाता है, एक सवाल भी करेंगे, बहुत अच्छा एग्जाम में पूछा गया सवाल है इन्फीमम से रिलेटेड, हम लोग वो चीजें डिस्कस करेंगे। बट यहां तक की बातें हम लोग क्लियर होती हैं, एक बार बताएं सभी लोग, बताएं। पीयूष, लॉ ऑफ ट्राइकोटोमी, बहुत बढ़िया। बाकी लोग बताएं मुझे, क्या सारी बातें क्लियर होती हैं यहां तक? किसी को कोई डाउट, कोई क्वेश्चन हो तो अभी पूछता चले, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं और अपनी जो सेट को लेकर कुछ छोटी छोटी बातें उन्हें जोड़ते हैं और कुछ अच्छे सवाल साथ में मिलकर देखते हैं। बताएं, क्लियर है? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
बताएं, क्लियर है? बहुत बढ़िया अक्षय, बहुत अच्छे, विजेंद्र, पीयूष, बातें क्लियर हो रही हैं, बहुत अच्छे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम लोगों को कुछ छोटी छोटी बातें सीखनी है। हम लोगों ने सेट के बारे में बात की शुरुआत कर दी थी, अब सेट को थोड़ा सा और डिटेल में देखते हैं जितनी हमें आवश्यकता है अपने रियल को समझने के लिए। हालांकि अगर मैं बात करूं सेट थ्योरी पे आप लोग कितनी क्लासेस लगा लो, है ना, चीजें बढ़ती चली जाएंगी, है ना, बट हम लोगों को उतना सीखना है जितनी हमें आवश्यकता है। बट उसमें कुछ बेसिक बातें ध्यान से देखो। हम लोग बेसिकली अगर सेट के बारे में बात करें, हम लोगों ने शुरुआत में उसे डिफाइन कर लिया था। एम्प्टी सेट क्या होता है, सिंगलटन सेट क्या होता है, उन चीजों के बारे में बात कर ली थी। सबसेट क्या होता है ये भी देख लिया था, कोई दिक्कत नहीं थी वहां। अब हम दो सेट के बीच में क्या एल्जेब्राइक ऑपरेशंस किस तरीके से डिफाइन करते हैं उनको समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले उसमें क्या आता है, यूनियन ऑफ टू सेट्स। हमारे पास यदि दो सेट दिए हुए हैं तो हम उनकी यूनियन को कैसे डिफाइन करते हैं। यूनियन, यूनियन क्या होती है मेरे पास दो सेट की? यूनियन हमारे पास किस तरीके से डिफाइन होती है? बहुत सिंपल सी चीज है। मान लो आपके पास दो सेट दिए हुए हैं ए और बी, ये दो सेट हमारे पास दिए हुए हैं। हम लोग ए यूनियन बी को कैसे डिफाइन करते हैं? हमारे पास, हम लोगों ने शुरुआत में एक चीज पढ़ी थी, सेट को रिप्रेजेंट करने के दो तरीके, एक तो सीधे एलिमेंट्स को लिख लो, एक हमने कहा था एक्स सच that एक स्टेटमेंट लिख दी जाए पी ऑफ एक्स। हमारे पास वो सारे के सारे एक्स लेने हैं जिनके लिए पी ऑफ एक्स स्टेटमेंट सच आ रही हो। हम यहां पर कहने जा रहे हैं ए यूनियन बी में वो सारे के सारे एक्स आ रहे होंगे जिनके लिए ये स्टेटमेंट सच हो। हमारे पास या तो जो एक्स है वो कैपिटल ए में बिलोंग करता हो या फिर जो आपका एक्स है वो कैपिटल बी में बिलोंग करता हो। यदि इन दोनों बातों में से मेरे पास कोई एक बात हो रही हो या दोनों हो रही हो तो मेरे पास शत प्रतिशत जो आपका एक्स है वो ए यूनियन बी के अंदर आ रहा होगा। अब यहां पर आपको जो शब्द समझना है वो और शब्द को समझना है। और का मतलब कितना सा है हमारे पास, आपको जो ए यूनियन बी में एलिमेंट लेने हैं वो एलिमेंट लेने हैं या तो एक्स सेट ए में बैठा हो या फिर वो बी में बैठा हो। अगर दोनों में बैठा हुआ है तब तो आपको कोई दिक्कत ही नहीं। और का हम लोगों को यहां पर मतलब समझना है। अब जब मैं बात करता हूं यूनियन की, इसकी कुछ खास प्रॉपर्टीज के पास जाने से पहले हम लोग इसके एक बेसिक जो डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंटेशन है उसे देखते हैं। वेन डायग्राम्स आप लोगों ने अपनी ग्यारहवीं क्लास में पढ़े होंगे, इलेवेंथ क्लास के पहले चैप्टर में ही आपको एनसीईआरटी मिल जाएंगे। अगर किसी को याद नहीं है तो दस मिनट लगेंगे, जाकर किताब उठाओ, आपको चीजें नजर आने लगेंगी। हम लोग यहाँ पर भी एक बार देख लेते हैं कि हमारे पास किस तरीके से हम बात करते थे। जब भी आप बात करते हो सेट को लेकर तो वहां पर एक शब्द आप लोगों ने सुना होगा, यूनिवर्सल सेट। ये यूनिवर्सल सेट होता क्या है? यूनिवर्सल सेट बस इतनी सी कहानी है, आप जिस तरह के सेट के साथ खेल रहे हो वो सेट आप जहां से उठाकर लाए हो वो सेट कहलाता है यूनिवर्सल सेट। जैसे कि मान लो मैं रियल नंबर्स के साथ खेल रहा हूं, मैंने एक सेट उठा लिया जिसमें मान लो वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स बैठे हुए हैं, एक उठा लिया वन, वन पॉइंट टू, वन पॉइंट थ्री बैठे हुए हैं, एक में पाई बैठा हुआ है, ई बैठे हुए हैं। ये सारे सबसेट किसके हैं? रियल नंबर के। यानी कि मेरा रियल नंबर क्या बन जाएगा? यूनिवर्सल सेट बन जाएगा। हमें जिन सेट के साथ खेलना है, अपने पास एक ऐसा सेट जिसमें वो सारे के सारे एलिमेंट बैठे हो जो कि हम लोग अपने सेट के लिए यूज करना चाहते हैं, वो यूनिवर्सल सेट कहलाता है। ठीक है, इसलिए आप लोग एक बेसिकली रेक्टेंगल बनाकर उसे शो कर देते हो, कभी-कभी हम लोग नहीं भी बनाते हैं। तो अब समझने की कोशिश करना, हम लोग वेन डायग्राम के थ्रू कैसे देखेंगे हमारे ए यूनियन बी को। हमारे पास अगर एक सेट बैठा हुआ है सेट ए, ये है सेट ए, ये है सेट बी। तो अगर मैं यूनियन के बारे में बात करूं तो ए यूनियन बी बेसिकली क्या है? सारे के सारे वो एलिमेंट्स जो या तो सेट ए में बैठे हुए हैं या सेट बी में बैठे हुए हैं, वो मेरे पास कहलाते हैं ए यूनियन बी के एलिमेंट्स। अब यहां पर कुछ लोगों के मन में डाउट आता है कि ये जो दोनों सर्कल हैं एक दूसरे को यहां पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, बेसिकली यहां पर ओवरलैप कर रहे हैं एक तरीके से। अब यहां पर एक चीज देखना, सेट ए के कुछ एलिमेंट्स होंगे, सेट बी के कुछ एलिमेंट्स होंगे, पर ऐसा हो सकता है ना कि सेट ए और सेट बी में कुछ कॉमन एलिमेंट बैठे हों। अगर हमारे पास कुछ कॉमन एलिमेंट हैं तो वो इस कॉमन एरिया में आकर बैठ जाते हैं। एक ऐसा अपने पास नंबर मान लो जो सेट ए में भी है बी में भी है, वो इस कॉमन वाले एरिया में आकर बैठ जाता है। ये बात हम लोगों को नजर आती है। अब ए यूनियन बी को लेकर कुछ छोटी-छोटी बातें अगर मैं करना चाहूं आप लोगों से, पहली बात, अगर आप ए यूनियन बी करें या बी यूनियन ए करें तो अपने पास ये दोनों बातें सेम होती हैं। आपको बाय डेफिनेशन नजर आता है। ए यूनियन बी बना, बनाने के लिए आप क्या करते हो, सेट ए के सारे एलिमेंट डाल दिए, सेट बी के सारे एलिमेंट डाल दिए। अगर दोनों में कोई एलिमेंट कॉमन है तो सेट बनाते हो, आप लोग जानते हैं कि एक एलिमेंट को दो बार रिपीट नहीं किया जाता, तो उसे एक बार सेट में रख लिया। अब ए यूनियन बी किया या बी यूनियन ए किया, उससे तो कोई फर्क पड़ने ही वाला नहीं है। दूसरी बात हमारे पास, अगर मैं A union B union C करता हूं या फिर A union B union C करता हूं, तो हमारे पास ये दोनों बातें भी सेम आती हैं, बाय डेफिनेशन ही नजर आता है। ए बी सी के सारे एलिमेंट्स यहां पर आने वाले हैं, बस ये बात हम लोग को नजर आती है। चाहे आप पहले बी यूनियन सी निकालें फिर यूनियन करें ए के साथ, या आप पहले ए यूनियन बी निकाल लें फिर यूनियन करें सी के साथ। इन दोनों प्रॉपर्टीज को हम आगे चलकर डिटेल में एक बार आप लोग इनके नाम अभी के लिए सुन ले। ए यूनियन बी और बी यूनियन ए आने का मतलब क्या है कि जो यूनियन का ऑपरेशन है वो बेसिकली कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को हमारे पास होल्ड करता है। जब मैं बात करता हूं इस दूसरी प्रॉपर्टी के बारे में, इसे हम लोग क्या कहते हैं, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। जब हम लोग पढ़ेंगे हमारा ग्रुप थ्योरी, वहां पर डिटेल में चर्चा करेंगे इनके नाम पर। अभी के लिए सभी को बस पता होना चाहिए बेसिकली ये होता है। तीसरी प्रॉपर्टी के बारे में अगर मैं बात करूं तो तीसरी प्रॉपर्टी मेरे पास आती है कि हमारे पास अगर मैं ए यूनियन फाई करता हूं तो वो ए ही बनता है। एम्प्टी सेट कभी भी डाला गया अगर अपने पास तो वो क्या बनने वाला है, ए ही बनने वाला है। लास्ट प्रॉपर्टी, थोड़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी हमारे पास क्या बनती है बताइएगा सभी लोग। अगर मैं दो सेट उठाता हूं ए और बी, सच that ए मेरे पास सबसेट है बी का, तो हमारे पास ए यूनियन बी ए के बराबर बनेगा या बी के बराबर बनेगा, बताएं सभी लोग, बताएं। पीयूष का कुछ सवाल आ रहा है। और एंड में हम लोग अभी फर्क समझेंगे, हमारे पास हम लोग समझेंगे और और एंड में क्या फर्क आता है, जैसे हम लोग इंटरसेक्शन के बारे में बात करेंगे पीयूष, ठीक है, तभी बातें क्लियर हो जाएंगी। बी आएगा, सभी लोग जानते हैं यदि ए सबसेट बी का है, यानी कि ए के सारे एलिमेंट बी में बैठे हुए हैं, तो अगर मैं ए यूनियन बी करने वाला हूं तो मेरे पास वो क्या बन जाएगा, वो मेरे पास बी ही बन जाएगा। अगर ए पूरा का पूरा बी के अंदर बैठा हुआ है तो ए यूनियन बी मेरे पास बी के बराबर ही आएगा। अब हम लोग बात करते हैं दूसरे इंपॉर्टेंट अलजेब्रिक ऑपरेशन के बारे में, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, इंटरसेक्शन। इंटरसेक्शन इंटरसेक्शन मेरे पास किस तरीके से डिफाइन की जाती है, जैसा कि पीयूष ने अभी लिखा कि एक शब्द हम लोग और यूज करते हैं यूनियन के लिए, एक शब्द हम लोग यूज करते हैं एंड। जब मैं इंटरसेक्शन डिफाइन करता हूं, इसमें कभी-कभी हमें कंफ्यूजन रह जाता है, तो आज सभी लोग इसे ध्यान से सुनिए और समझिए। मेरे पास हम लोग वो सारे x यहां पर लेंगे, x belongs to A and x belongs to B।
मेरे पास ये जो स्मॉल एक्स है वो इन दोनों में बिलोंग करना चाहिए। बिल्कुल अक्षय, बहुत बढ़िया। हमारे पास जब मैं बात करता हूं इंटरसेक्शन की तो इस सिंबल का यूज किया जाता है ए इंटरसेक्शन बी को शो करने के लिए। साथ ही साथ मेरे पास ए इंटरसेक्शन बी में वो सारे के सारे एलिमेंट आते हैं जो ए में भी बैठे हों एंड बी में भी बैठे हों, जो दोनों में बैठे हों मेरे पास वो ए इंटरसेक्शन बी के अंदर आते हैं। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं एक सेट उठा लेता हूं, मान लो ए वन टू एट और ए, एक सेट उठा लेता हूं, मेरे पास फाइव सिक्स और मेरे पास स्मॉल बी, ठीक है। एक एलिमेंट और डाल देते हैं इसमें, चलिए ये बी और सिक्स सेम ना लगे, फाइव सिक्स है मेरे पास, यहां पर मैं ए डाल देता हूं, ठीक है। ध्यान से देखना, पहले कुछ कॉमन बन नहीं रहा था। अब मेरे पास ए में वन बैठा है, टू बैठा है, एट बैठा है और स्मॉल ए बैठा हुआ है। बी में फाइव है, सिक्स है और स्मॉल ए है। अब अगर मैं ए इंटरसेक्शन बी के बारे में बात करता हूं तो ए इंटरसेक्शन बी में एक एलिमेंट तभी आ सकता है जब वो ए में भी बैठा हो एंड बी में भी बैठा हुआ हो। अब हमने पूछा वन से, वन ने कहा कि मैं तो सिर्फ कैपिटल ए में बैठा हुआ हूं, बी में तो हूं ही नहीं, यानी कि वो मेरे पास इंटरसेक्शन में नहीं आ रहा होगा। फिर मैंने पूछा टू से, टू की भी सेम कहानी। फिर मैंने पूछा एट से, एट की भी सेम कहानी। फिर मैंने पूछा फाइव से, फाइव ने कहा मैं बी में भी तो मौजूद हूं बट मैं ए में नहीं बैठा, इसलिए इंटरसेक्शन में नहीं आ सकता। सिक्स के बारे में बात की, सिक्स मेरे पास बी में आया हुआ है बट ए में नहीं है, बट एक एलिमेंट बैठा हुआ है स्मॉल ए, उसने कहा कि हाँ मैं मेरे पास कैपिटल ए में ही बैठा हुआ हूं, कैपिटल बी में ही बैठा हुआ हूं, यानी कि मेरे पास जब मैं बात करता हूं ए इंटरसेक्शन बी के बारे में तो यहां पर सिर्फ एक एलिमेंट आ रहा होगा जो कि स्मॉल ए मेरे पास बन रहा होगा, स्मॉल ए मेरे पास आ रहा होगा, इसके अलावा कोई एलिमेंट नहीं आएगा। अगर किसी को इस बात को समझने में दिक्कत होती है तो एक चीज ध्यान से देखना, सारी बातें क्लियर हो जाएंगी। कैसे? अगर मैं आपसे बात करूं, एक टेबल बना लेते हैं, एक टेबल बना लेते हैं, ये रहा ए, ये रहा बी, ये रहा ए इंटरसेक्शन बी, ये रहा ए यूनियन बी। याद रखना इस छोटी सी बात को, कभी नहीं फंसोगे। क्या अगर एक एलिमेंट मेरे पास कैपिटल ए में बिलोंग करता है बट कैपिटल बी में बिलोंग नहीं करता, तो मुझे बताएं सभी लोग, क्या वो ए इंटरसेक्शन बी में आएगा? आंसर है नहीं। कि मेरे पास ए इंटरसेक्शन बी में आने के लिए तो उसका ए एंड बी दोनों में बिलोंग करना हमारे लिए आवश्यक है, यानी कि ए इंटरसेक्शन बी में वो नहीं आ रहा होगा। क्या वो ए यूनियन बी में आ जाएगा? बिल्कुल आ जाएगा।
हमारे पास अगर एक एलिमेंट जो है वो सेट ए में नहीं बैठा हुआ बट सेट बी में मौजूद है, तो क्या वो ए इंटरसेक्शन बी में आएगा? नहीं, वो इंटरसेक्शन बी में नहीं आ सकता। क्या वो यूनियन में आ रहा होगा? बिल्कुल आ रहा होगा, हमारे पास यूनियन में वो आ रहा होगा। अगर मैं बात करता हूं एक ऐसा एलिमेंट जो ए में भी मौजूद है बी में भी मौजूद है, तो वो इंटरसेक्शन में भी आएगा, यूनियन में भी आ रहा होगा। ये बात भी मुझे नजर आती है। लास्ट ऑप्शन मेरे पास, अगर एक एलिमेंट ना तो ए में बैठा हुआ है ना बी में बैठा हुआ है, तो ना तो इंटरसेक्शन में आएगा ना यूनियन में आएगा। यानी मुझे चारों केस नजर आते हैं। क्या पीयूष बात क्लियर होती है कि यूनियन में क्या कहानी होती है और इंटरसेक्शन में क्या कहानी होती है? नजर आता है। अक्षया, विजेंद्र, क्या सभी लोगों को बात क्लियर है कि मेरे पास इंटरसेक्शन और यूनियन में क्या फर्क होता है? इंटरसेक्शन को लेकर कुछ बहुत छोटी प्रॉपर्टीज आप लोग समझ पाएंगे। पहली प्रॉपर्टी मेरे पास क्या होती है कि यदि आपने ए इंटरसेक्शन फाई किया तो वो तो हमेशा फाई आएगा। जब एम्प्टी सेट में कोई एलिमेंट बैठा ही नहीं हुआ तो उसकी इंटरसेक्शन ए के साथ तो एम्प्टी ही आने वाली है। दूसरी बात, अगर ए इंटरसेक्शन बी के बारे में बात करूं, अब ए इंटरसेक्शन बी में वो एलिमेंट बैठे होंगे जो ए में भी मौजूद है बी में भी मौजूद है, यानी कि ए इंटरसेक्शन बी का हर एक एलिमेंट ए में भी बैठा है बी में भी बैठा है। यानी कि मैं ये बात कह सकता हूं कि A intersection B basically subset आएगा ए का भी और बी का भी। तीसरी खास बात कि यदि आप ए इंटरसेक्शन बी निकालें या बी इंटरसेक्शन ए निकालें, ये भी सेम आने वाला है। इसके साथ साथ यदि आप इसका वेन डायग्राम बनाएं, वेन डायग्राम बनाना भी आसान है। बेसिकली हमारे पास ए इंटरसेक्शन बी ये कॉमन वाला हिस्सा होता है, ये वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा हमारे पास कहलाता है ए इंटरसेक्शन बी, ये कहलाता है ए इंटरसेक्शन बी हमारे पास। अब यहां पर अगर मैं बात करूं कि अगर आपने दो ऐसे सेट ले लिए जिसमें ए और बी में दोनों में कुछ कॉमन है ही नहीं, एक भी एलिमेंट कॉमन नहीं आता है, ऐसे सेट क्या कहलाते हैं मेरे पास? डिसजॉइंट सेट। ये कहलाते हैं डिसजॉइंट सेट। अगर डेफिनेशन के बारे में बात करूं तो मेरे पास अगर ए इंटरसेक्शन बी एम्प्टी आ जाता है तो हम लोग क्या कहते हैं कि जो ए और बी है ये मेरे पास डिसजॉइंट सेट बन गए, डिसजॉइंट सेट्स हमारे पास। ये बात हम लोगों को नजर आनी चाहिए, कुछ बेसिक प्रॉपर्टीज हमारे पास। अब थोड़ा सा आगे चलते हैं, हम लोग बात करते हैं कॉम्प्लीमेंट के बारे में। हम लोगों ने शुरुआती लेक्चर में एक चीज देखी थी कि जब हम लोग इरेशनल नंबर्स के बारे में बात कर रहे थे तो हमने कहा कि इरेशनल नंबर्स में मेरे पास मैं Q के ऊपर सिंबल लगा देता हूं C एक, है ना, Q कॉम्प्लीमेंट हम लोगों ने कहा था। अगर किसी को वो बात समझ नहीं आई थी तो आज समय है, हम लोग उस बात को सीख रहे हैं। हमारे पास एक सेट का कॉम्प्लीमेंट डिफाइन कैसे किया जाता है, बहुत साधारण सी चीज है। अगर मेरे पास मान लीजिए एक सेट दिया हुआ है, यहां पर जो यूनिवर्सल सेट है उसकी जो भूमिका है वो बहुत अहम हो जाती है। हमारे पास एक गिवन सेट है, मान लीजिए कैपिटल ए, यूनिवर्सल सेट आपके पास दिया हुआ है एक यू, ये है यूनिवर्सल सेट, यानी कि मेरा जो कैपिटल ए है वो यहां से आ रहा है। जब हम लोग रियल एनालिसिस पढ़ते हैं तो हम अधिकतर इसे रियल नंबर का सेट लेकर चलते हैं, तो उसमें हमें सोचने की आवश्यकता नहीं पड़ती। अब हमारे पास यहां पर जो कैपिटल ए है, इसे ध्यान से देखना, कैपिटल ए सबसेट है यू का। अब अगर कैपिटल ए सबसेट है यू का, तो यू के कुछ एलिमेंट इसके पास आ रहे होंगे। ऐसा हो सकता है कि यू में कुछ ऐसे एलिमेंट हो जो कैपिटल ए में ना भी आए हों। हमारे पास सबसेट होने का मतलब तो यही होता है कि यू में एक्स्ट्रा एलिमेंट हो सकते हैं। अब ये नहीं कह रहे कि होंगे ही, हो सकते हैं, इतनी बात कही जा रही है। अब ध्यान से देखना, हम लोग पहले इसे समझने की कोशिश करते हैं, इसे डिफाइन करके। ए कॉम्प्लीमेंट हम लोग किस तरीके से डिफाइन करते हैं? हम लोग कहते हैं कि ए कॉम्प्लीमेंट में वो सारे के सारे यूनिवर्सल सेट के एलिमेंट आ रहे होंगे जो कि सेट ए में नहीं बैठे हुए। यानी कि मेरे पास सेट ए के एलिमेंट को छोड़कर जो भी यूनिवर्सल सेट में बैठा हुआ एलिमेंट है वो आ जाता है मेरे पास ए कॉम्प्लीमेंट में, और ये मेरे पास एक नया सेट बन जाता है। अब यहां पर एक अहम भूमिका है यूनिवर्सल सेट की। आप ए कॉम्प्लीमेंट किस यूनिवर्सल सेट के साथ निकाल रहे हो उस बेस पर आपका ए कॉम्प्लीमेंट चेंज हो सकता है। कैसे? मान लो मैंने एक सेट ले लिया जिसमें कि दो एलिमेंट बैठे हुए हैं, वन एंड टू, ठीक है। यूनिवर्सल सेट क्या ले लिया जिसमें तीन एलिमेंट बैठे हुए हैं, वन टू थ्री। अब अगर यूनिवर्सल सेट वन टू थ्री है मेरे पास तो ए कॉम्प्लीमेंट में कौन आएगा? सिर्फ थ्री आ रहा होगा। अगर मैं यूनिवर्सल सेट बदल देता हूं, वन टू थ्री फोर रख लेता हूं वहां पर, तो अब ए कॉम्प्लीमेंट में थ्री फोर आ रहा होगा, विच मीन्स कि मुझे यहां पर नजर आती है बात कि जब भी मैं कॉम्प्लीमेंट डिफाइन करूं तो मैं किसके साथ डिफाइन करूं? विद रिस्पेक्ट टू अपने यूनिवर्सल सेट के साथ। इसलिए हमेशा हम लोग जब भी कहते हैं क्यू कॉम्प्लीमेंट इन आर, हम लोग बात कर रहे हैं क्यू कॉम्प्लीमेंट की इन रियल नंबर्स हमारे पास, तो हम लोगों को यहां से बात नजर आती है। एक छोटी सी प्रॉपर्टी, अगर आपने ए कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट किया तो भाई साहब ये तो फिर से ए आ जाने वाला है। अगर आप लोगों ने ए यूनियन ए कॉम्प्लीमेंट किया तो पूरा यू बन जाने वाला है। और तीसरी प्रॉपर्टी हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं कि A intersection A complement empty set आएगा। बाय डेफिनेशन मुझे बात नजर आती है। कितने लोगों को बात चमक रही है? अब अगर आपको कॉम्प्लीमेंट की बात नजर आती है तो हम लोग बात करने जा रहे हैं कॉम्प्लीमेंट से जुड़ा हुआ अपने पास एक बहुत प्यारा सा, ठीक है, बहुत बेसिक सा लॉ, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, डी मॉर्गन्स लॉ। हमारे पास ये हमें क्या कहते हैं, मुझे बताना कितने लोगों को ये बात पता है। अगर मैं आपसे कहूं, अगर मैं आपसे कहूं कि जो ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट है वो A complement intersection B complement के बराबर होगा या A complement union B complement के बराबर होगा, इनमें से कौन सी बात सच आ रही होगी, बताएं सभी लोग, ये बताएं सभी लोग, इनमें से कौन सी बात सच आ रही होगी। दूसरी चीज, ए इंटरसेक्शन बी का complement A complement union B complement बनेगा या फिर A complement intersection B complement बनेगा। विजेंद्र ने कहा ऊपर वाला, यानी कि इंटरसेक्शन बनेगा। सभी लोगों ने याद किया हुआ है बहुत अच्छे से कि जब मैं ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट करता हूं तो बताना कैसे याद किया कि यूनियन का इंटरसेक्शन हो जाता है, इंटरसेक्शन का यूनियन हो जाता है, याद करना आसान रहता है। तो बेसिकली हमारे पास यही डी मॉर्गन्स लॉ है हमारे पास। इस तरीके से हम यहाँ पर बात करते हैं कि अगर आपको ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट निकालना है तो हम इस तरीके से निकाल सकते हैं। इसका प्रूफ लिखना ही बहुत आसान है, ध्यान से सुनना। अगर मुझे प्रूफ लिखना है इसका तो हम लोगों ने एक टेक्निक सीखी थी कि यदि आपको किन्हीं दो सेट को बराबर दिखाना है तो आप क्या कीजिए, आप एक को दूसरे का सबसेट दिखा दीजिए। यानी कि अगर मुझे दिखाना है कि लेफ्ट हैंड साइड वाला जो अपने पास सेट है वो राइट हैंड साइड वाले सेट के बराबर है, तो मानकर चलिए कि एक एलिमेंट y है जो A यूनियन B के कॉम्प्लीमेंट में है। ये कब हो सकता है? ये सिर्फ और सिर्फ तब हो सकता है यदि y मेरे पास A यूनियन B में बिलोंग ना करता हो। अगर वो कॉम्प्लीमेंट में चला गया यानी कि वो A यूनियन B में नहीं बैठा होगा। अब आप लोग जानते हैं कि A यूनियन B में एक एलिमेंट कब नहीं होता। ध्यान से देखना, हमारे पास हमने अभी सीखा था एक एलिमेंट A यूनियन B में सिर्फ तब नहीं आ सकता जब वो ना तो A में हो ना मेरे पास B में हो। आप लोगों को नजर आ जाएगा, एक एलिमेंट A यूनियन B में सिर्फ और सिर्फ तब नहीं आ सकता जब वो ना तो A में बैठा हो ना B में बैठा हो। यानी कि ये मेरे पास सिर्फ और सिर्फ तब होगा जब Y ना तो A में बैठा है एंड Y ना मेरे पास B पे बैठा है। अब यहां पर आप लोग महसूस कर रहे हैं यूनियन का इंटरसेक्शन किस पॉइंट पर हुआ, इस पॉइंट पर यूनियन का इंटरसेक्शन हो गया।
ये जो कन्वर्जन होता है वो इस स्टेप पर हो जाता है। अब यदि y a में नहीं है एंड y b में नहीं है, इसका मतलब क्या है कि y मेरे पास a कॉम्प्लीमेंट में होगा एंड y मेरे पास b कॉम्प्लीमेंट में होगा। तो आप लोगों ने यहां पर देख लिया कि y मेरे पास a complement intersection b complement में होगा। यहां से आप लोग सिमिलरली दूसरा लॉ भी प्रूफ कर सकते हैं। अब अगर मुझे ये बात नजर आती है, हम अब लास्ट प्रॉपर्टी पढ़ने वाले हैं अभी के लिए, ताकि हम लोग जब कल के सेशन में मिले तो कल हम सीधा सवालों की प्रैक्टिस करें, कुछ अच्छे सवाल कल हम लोग डिस्कस कर रहे होंगे। तो एक लास्ट टॉपिक यहाँ पर हम लोग जिसे क्या कहते हैं, डिफरेंस के बारे में बात कर लेते हैं। डिफरेंस क्या होता है दो सेट के बीच में, डिफरेंस हम लोग किस तरीके से बात करते हैं, डिफरेंस के बारे में बात कर लें। यदि आपके पास दो सेट दिए हुए हैं ए और बी, तो मैं ए माइनस बी डिफाइन कैसे करता हूं? कुछ किताबें इस सिंबल का यूज भी करती हैं, कुछ किताबें ए माइनस बी ऐसे भी लिखती हैं, दोनों ही चीजें हम लोग यूज कर सकते हैं। A minus B basically define कैसे होता है, आपको सेट ए के वो सारे के सारे एलिमेंट्स लेने हैं सच दैट एक्स मेरे पास बी में बिलोंग ना करता हो। सेट ए के वो सारे एलिमेंट्स जो सेट बी में बिलोंग ना करते हो। सिमिलरली बी माइनस ए कैसे डिफाइन किया जाता है, वो सारे के सारे एलिमेंट सेट बी के जो सेट ए में मौजूद ना हो। बहुत सिंपल है देख पाना। ए माइनस बी क्या हुआ, सेट ए के वो सारे एलिमेंट जो सेट बी में नहीं है। बी माइनस ए क्या हुआ, सेट बी के वो एलिमेंट जो सेट ए में नहीं है। और हमारे पास हम लोग यहां पर डिफाइन करते हैं symmetric difference A symmetric difference B. हम लोग जब ग्रुप पढ़ेंगे वहां पर भी इस ऑपरेशन का यूज करेंगे और वहां पर ग्रुप को पढ़ने की कोशिश करेंगे। हमारे पास A symmetric difference B basically बनता क्या है, ये मेरे पास A minus B union B minus A हमारे पास बनता है। A minus B union B minus A हमारे पास ये बन जाता है। अब इस पर बेस्ड और आगे अपने आने वाले कुछ कॉन्सेप्ट्स पर बेस्ड हम लोग कल साथ ही मिलकर सवाल देख रहे होंगे। यहां तक किसी कोई क्वेश्चन हो, कोई डाउट हो तो वो पूछ सकता है, चाहे तो कमेंट्स में भी लिख देना। इसके साथ आज आप लोगों के लिए एक छोटा सा मैं होमवर्क दे देता हूं, चलिए बताएं सभी लोग करके आएंगे होमवर्क। होमवर्क सिर्फ कितना करना है, जस्ट कमेंट में आंसर बता देना, ठीक है, ताकि कल के लेक्चर से पहले हम लोग देख पाए कितने लोग इस तरह की बातें कर पा रहे हैं। पहली चीज, अगर मैं आपसे पूछूं कि E symmetric difference E symmetric difference F, ये मेरे पास क्या बन रहा होगा? ऑप्शन ए ले लेते हैं, मान लो फाइव।
ऑप्शन बी है ई, ऑप्शन सी है एफ और ऑप्शन डी है ई यूनियन एफ। ये सवाल सभी लोगों को ट्राई करना है। ये सवाल रिसेंटली ही है ना, कुछ अपने पास तीन चार साल पहले ही एनबीएचएम एग्जाम में पूछा गया। आसान सवाल है, बट देखो कभी कभी वो भी चेक कर लेते हैं कि क्या आपको बेसिक चीजें आती है या नहीं। 2018 में पूछा गया सवाल है, एनबीएचएम जो पीएचडी के लिए एग्जाम होता है, ठीक है, वहां पर यह सवाल पूछा गया था। तो इस सवाल को सभी लोग ट्राई करेंगे और इसका कमेंट्स में आंसर लिख रहे होंगे। आपको सिमेट्रिक डिफरेंस ऑपरेशन का पता लग गया कि ये होता क्या है। अब इस पर ट्राई कीजिए और देखिए किस तरीके से मैं यहाँ पर बात कर सकता हूं। तो आज के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं, बाकी बातें हम लोग आने वाले सेशन में डिस्कस कर रहे होंगे, कुछ सवाल डिस्कस करेंगे, कुछ और नए कॉन्सेप्ट्स हम लोग सीख रहे होंगे। सो उम्मीद है सभी लोग बहुत अच्छी चीजें समझ रहे हैं और इसी तरीके की चीजों को आगे लेकर जाना है सभी लोगों को। आने वाले सेशन में बहुत सारे टॉपिक हम लोग देख रहे होंगे। रियल से शुरुआत की है, बाकी टॉपिक्स आने वाले समय में धीरे धीरे जुड़ते चले जाएंगे, ठीक है। सो मिलते हैं अपने आने वाले सेशंस में। आज के लिए फिर यहीं पर रुकते हैं, कल हम लोग मिलेंगे शार्प 5 PM और कल बातों को आगे बढ़ा रहे होंगे। चलिए मिलते हैं कल।
ध्यान, ज्ञान और सफलता सेल पूरा विश्व इस साल नौवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मना रहा है, जिसकी शुरुआत भारत ने की थी। हमारे देश में योग और ज्ञान को हमेशा सर्वप्रथम रखा गया है। इस दिवस का सम्मान करते हुए Testbook लेकर आया है ध्यान, ज्ञान और सफलता सेल, जिससे होंगे हर आंगन में सिलेक्शन। इस सेल में आपको मिलेंगे अप टू 90% तक का डिस्काउंट 20 से 22 जून तक। तो अगर आप भी SSC, banking, railway, UGC NET, CS, ध्यान, ज्ञान और सफलता सेल पूरा विश्व इस साल नौवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मना रहा है, जिसकी शुरुआत भारत ने की थी। हमारे देश में योग और ज्ञान को हमेशा सर्वप्रथम रखा गया है। इस दिवस का सम्मान करते हुए Testbook लेकर आया है ध्यान, ज्ञान और सफलता सेल, जिससे होंगे हर आंगन में सिलेक्शन। इस सेल में आपको मिलेंगे अप टू 90% तक का डिस्काउंट 20 से 22 जून तक। तो अगर आप भी SSC, banking, railway, UGC NET, CSIR NET, defence, AJEE, GATE, state PSC और यूपीएससी से एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो तुरंत जाइए और Testbook SuperCoaching में एनरोल कीजिए और अपनी तैयारी अभी शुरू कीजिए और अपने जीवन में योग के लिए हमेशा समय निकालिए, क्योंकि Testbook आपकी अच्छी सेहत और आपके सिलेक्शन की हमेशा कामना करता है। ध्यान, ज्ञान और सफलता सेल पूरा विश्व इस साल नौवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मना रहा है, जिसकी शुरुआत भारत ने की थी। हमारे देश में योग और ज्ञान को हमेशा सर्वप्रथम रखा गया है। इस दिवस का सम्मान करते हुए Testbook लेकर आया है ध्यान, ज्ञान और सफलता सेल, जिससे होंगे हर आंगन में सिलेक्शन। इस सेल में आपको मिलेंगे अप टू 90% तक का डिस्काउंट, 20 से।